Hey guys, welcome back to new video. Well finally Realme 10 Pro Plus के अंदर जिनके भी अर्ली एक्सेस के जो फॉर्म थे वो अप्रूव हो गए, उन सभी उसको लगभग अपडेट देखने को मिल चुका है। मैंने आपके साथ में इसका जो पूरा अपडेट हुए वो तो शेयर कर दिया था, लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं करूंगा realme 10 Pro Plus का charging test after EX01 update. देखेंगे realme 5.0 update के बाद में realme 10 Pro Plus charging के अंदर कैसा परफॉर्म करता है, फोन को चार्ज होने के लिए कितना टाइम हमको लगता है, सब कुछ इस वीडियो के अंदर कवर किया है। So let's begin.
तो ये रहा realme 10 Pro Plus। सबसे पहले आपको इसका जो अपडेट का वर्जन है वो चेकआउट करा देता हूँ। तो मैं चल जाऊँगा सेटिंग के अंदर, फटाफट से अबाउट सेक्शन के अंदर चले जाता हूँ। तो यहाँ पर आप चेक करो जो अपडेट है वो realme 5.0 का ट्रायल बता रहा है और फिलहाल जो है एक बग है realme 10 Pro Plus के अंदर, जो पिछला वर्जन है अपडेट का वो हमको यहाँ पर शो हो रहा है, लेकिन चेंज लॉग यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि हमको realme 5.0 का देखने को मिलता है। और आपको एंड्रॉइड वर्जन चेकआउट करा देता हूँ तो 14 एंड्रॉइड वर्जन आपको देखने को मिलता है, यानी कि realme 5.0 का अर्ली एक्सेस का अपडेट मैंने कर लिया है। चार्जर यहाँ पर मैं ऑफिशियल वाला यूज़ करने वाला हूँ जो कि हमको आउट ऑफ the box देखने को मिल जाता है, केबल भी ओरिजिनल है। तो सब कुछ रेडी, स्टॉप वॉच को और यहाँ पर चार्जिंग को दोनों को साथ में ऑन कर दिया है और चार्जिंग भी यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हो 1% पे हमारी जो चार्जिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। अभी मैं आपको मिलता हूँ पूरे 5 मिनट कंप्लीट होने के बाद। 5 मिनट यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। देख लेते हैं 5 मिनट के बाद हमारा फ़ोन कितना परसेंट चार्ज हुआ है। तो करेक्टली 5 मिनट के बाद में आपको यहाँ पर 20% की जो चार्जिंग है वो देखने को मिलती है अपने फ़ोन के अंदर। यहाँ पर ठीक से नहीं दिख रहा, आपको चेकआउट कर दो तो देखो 20% फ़ोन के अंदर बैटरी चार्ज हो चुकी है। अब मैं आपको मिलता हूँ पूरे 10 मिनट कंप्लीट होने के बाद। तो 10 मिनट यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। फाइनली फ़ोन के अंदर बैटरी चेक कर लेते हैं कितनी चार्ज हुए। तो यहाँ पर 35% की चार्जिंग हमारी कंप्लीट हो जाती है 10 मिनट के अंदर। अभी मैं आपको डायरेक्टली 20 मिनट्स कंप्लीट होने के बाद में मिलता हूँ। तो फाइनली 20 मिनट पूरे हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। फ़ोन को चार्जिंग पर लगाकर चेक करें फ़ोन में कितनी परसेंट चार्ज हुई है। तो पूरे 20 मिनट के बाद में आपको यहाँ पर जो पूरी 60% की चार्जिंग है वो देखने को मिलती है। तो बैटरी की अभी जो चार्जिंग स्पीड है वो आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल रही है। लेकिन अगर हीटिंग की बात करें तो फ़ोन अभी से हल्का सा हीट होना स्टार्ट हो चुका है, हल्का सा वार्म अप अभी हुआ है, ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता। हालांकि चार्जर काफ़ी ज़्यादा हीट हो चुका है। अब मैं आपको मिलता हूँ 30 मिनट्स के बाद। तो फाइनली यहाँ पर आधा घंटा यानी कि 30 मिनट्स कंप्लीट हो चुके हैं। एक बार चेक कर लेते हैं फ़ोन कितना परसेंट चार्ज हुआ है। यहाँ पर आप देखेंगे 84% की जो चार्जिंग है वो आपको देखने को मिल जाएगी आधे घंटे के अंदर। चार्जिंग स्पीड अभी आपको ठीक ठाक सी देखने को मिलती है। तो चलिए देखते हैं अब हमारा फ़ोन कब तक 100% चार्ज होगा।
37 मिनट्स कंप्लीट होने के बाद में फ़ोन के अंदर आपको 98% की चार्जिंग देखने को मिलती है। काफ़ी फास्ट चार्ज हो रहा है। अब देखते हैं 100% हमारा फ़ोन कब तक चार्ज होगा।
तो फाइनली यहाँ पर आप देखेंगे लगभग हमारा 39 मिनट के आसपास जो हमारा फ़ोन है वो पूरा 100% चार्ज हो चुका है। तो इस अपडेट के बाद में अगर चार्जिंग स्पीड की बात करें तो आपको काफ़ी बढ़िया चार्जिंग स्पीड देखने को मिल जाती है। लेकिन एक कंडीशन है, आपका फ़ोन कूल डाउन होना चाहिए, कम टेम्परेचर पर होना चाहिए, तभी आपके फास्ट चार्जिंग एकदम बढ़िया तरीके से वर्क करेगी। अराउंड 40 मिनट के आसपास आपका phone 0 to 100% full charge हो जाएगा। तो ये बग realme 5.0 में ही नहीं, बहुत पहले से चलते आ रहा है। अगर आपका फ़ोन हीट होगा तो आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्लो चार्ज होता है, लगभग 35 वॉट के आसपास। लेकिन अगर आपका फोन जो है एकदम कूल डाउन टेम्परेचर पे होगा, अभी जनरली तो विंटर चालू है, किसी भी जगह पर गर्मी नहीं होगी, बट विंटर के अंदर तो भाई बहुत ही बढ़िया चार्जिंग स्पीड देखने को मिली है। Realme 5.0 के बाद में ऐसा चार्जिंग की कोई भी इशू आपको देखने को नहीं मिलता।
तो पूरा charging test आपने देख ही लिया होगा। यहाँ पर आपको जो चार्जिंग स्पीड है बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाती है realme 10 Pro Plus की। हालांकि एक प्रॉब्लम है, अगर आपका फ़ोन हीट होगा तो आपको स्लो चार्जिंग देखने को मिलेगी। तो ऐसा नहीं कि realme 5.0 के बाद में ही देखने को मिला है, ये प्रॉब्लम हमको कई अपडेट पहले ही से ही देखने को मिल रही है। तो हाँ, इस अपडेट के अंदर भी इसको फिक्स नहीं करा गया, लेकिन अभी तो वैसे भी विंटर का सीजन है तो काफ़ी बढ़िया आपको चार्जिंग स्पीड जो है वो देखने को मिलेगी realme 10 Pro Plus की। तो चलिए इस वीडियो को इतना, आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को फटाफट से एक लाइक कर देना, चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो इनकेस आपको इस तरह की वीडियो फ्यूचर में और चाहिए। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।